नमस्कार दर्शकों बुधवार के दिन विग्न हर्ता श्रीव गणेश जी की आराधना की जाती है। तोलत में व्रद्धी होगी बिजनेस में तरक्की होगी और सिक्षा के छेत्र में नौकरी के छेत्र में भी आपको सफलता ही प्राप्त होगी। जानते ही बुधवार की कुछ उपाय सबसे आसान उपाय है कि गणेश जी की पूजा में दुर्वा को जरूर शामिल करें। फिर उनको मोदक का भोग लगाएं। मोदक और दुर्वा दोनों ही गणेश जी को सबसे प्री होती हैं। तो गणेश जी को आप इन दोनों चीजों का भोग अवश्य लगाएं। पूजा में ये दो वस्तुएं गरण करने से वे बेहदी प्रसन होते हैं। गणेश जी की क्रपा अगर मिल जाए तो व्यक्ति हर कार में सफल होता है। धन दोलत में व्रद्धी होती है और बिजनेस में भी तरक्की होती है। आज बुद्वार के दिन पूजा के समय आपको गणपती का अधर्व शेष का पार्ट जरू करना चाहिए। अगर वह नहीं होता तो जय स्री गणेश आयनमा, स्री गणेश आयनमा या फिर गणेश चालिसा का पार्ट अवश्य करें। इसके प्रभाव से व्यक्ति की मनोकामनाएं शीगर ही पून होती हैं। कार्यों में सफलता मिलती है। बुद्वार के दिन हरी मुंग का दान करना बहुत ही उत्तम माना जाता है। हरी मुंग की आप हलवा बना कर भी किसी को खिला सकते हैं। या हरी मुंग का दान भी कर सकते हैं। कोई गाय आपके द्वार पर आए तो उसे रोटी के सांसन हरा मुंग भी खाने को दे थोड़ा सा इस दिन सवा पाओ हरी मुंग पानी में भिगो दे और उसी उबाल दे फिर उसमें थोड़ा सा घी और चीनी मिला कर किसी भी गाय को खिला दे ऐसी मानेता है कि एसा करने से वे गनेश मंदिर में नहीं तो आप घर पर ही गनेश जी को गुड तथा गाय के शुदगी का भोग अवश्य लगाएं ऐसा करने से माता लक्ष्मी तो साथ में प्रसन होंगी ही होंगी नेश भगवान और माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा आप पर बनी रहेगी आपके घर में ध जिरूरत मंदि को दान अवश्य करी